Hello guys welcome to my channel Kyara ka khazana. आज मैं आपके सामने क्लास थर्ड की एक हिंदी कहानी पेश करने जा रही हूँ, जिसका शीर्षक है दो मित्र और भालू। रामू और दीनू दो मित्र एक जंगल से गुजर रहे थे, तभी उन्हें सामने से एक भालू आता दिखाई दिया। भालू को देखकर वे दोनों डर गए। रामू पेड़ पर चढ़ गया, लेकिन दीनू को पेड़ पर चढ़ना नहीं आता था, इसलिए वह ज़मीन पर लेट गया। भालू दीनू के कान के पास आया और चला गया। नीचे उतरकर रामू ने दीनू से पूछा कि भालू तुम्हारे कान में क्या कह रहा था? दीनू ने उत्तर दिया कि भालू मुझसे कह रहा था कि जो मित्र विपत्ति में साथ न दे, उसका साथ हमेशा के लिए छोड़ देना चाहिए। गाइस अगर आपको मेरी आज की ये कहानी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और हाँ, बेल आइकन को दबाना मत भूलना। बाय।